आज बात करेंगे मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल का आज पहला बजट पेश किया जाएगा। दुनिया भर में तेजी से उभरती और आगे बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था से जुड़े बजट से हर वर्ग को खास उम्मीद है। वित्त मंत्री nirmala sitharaman रिकॉर्ड सातवीं बार बजट पेश करेंगी। आज पेश होने वाले केंद्रीय बजट 2024 पर वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी ने कहा है कि pm modi का जो मंत्र है, सबका साथ सबका विकास है। तो आपने देखा है कि बजट राष्ट्रहित में आता है और इसी प्रकार से ये बजट आएगा। Zee Delhi एनसीआर हरियाणा पर बजट पर सबसे बड़ी कवरेज लगातार जारी है। बजट से जुड़ी हर खबर सबसे पहले आपको Zee Delhi एनसीआर हरियाणा ही दिखाएगा। तो देखिए, ये तस्वीरें सामने आ रही हैं और केवल एक घंटे का समय शेष है। आज टैक्स पेयर्स के लिए काफी उम्मीदें हैं, काफी कुछ इस बजट से उम्मीदें हैं। हालाँकि विपक्ष लगातार निशाना साधता हुआ नजर आया है कि इस बजट से किसी भी वर्ग को कुछ मिलने वाला नहीं है। और खास तौर से टैक्स पेयर्स की बात करें तो टैक्स पेयर्स को काफी ज्यादा उम्मीदें इस बजट से नजर आ रही हैं। बता दें कि मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल का यह पहला बजट है और इसीलिए खासा उम्मीदें इससे लोगों को हैं। और कल ही मानसून सत्र की शुरुआत के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस बजट को लेकर खासा उम्मीदें जताई थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कहना था कि इस बजट से आने वाले समय की दिशा तय की जाएगी और अगले पांच सालों का जो कार्यकाल रहने वाला है मोदी सरकार का, वो भी तय किया जाएगा। वित्त मंत्री nirmala sitharaman 23 जुलाई यानी कि आज के दिन देश का बजट रखने जा रही हैं। एक घंटे का समय शेष है। दूसरी ओर अलग-अलग सेक्टर्स की बजट से काफी उम्मीदें हैं, जरूरतें भी सामने आ रही हैं कि किस तरीके से इस बजट से जरूरतें हैं। देखिए, आज का ये जो बजट होगा इसमें अलग-अलग, अ, आपको टर्म्स, अलग-अलग एस्टिमेट्स नजर आएंगे। हमारे साथ में कुछ खास मेहमान जुड़ गए हैं और लगातार हम बजट पे चर्चा कर रहे हैं कि आज का ये जो बजट आने वाला है, होने वाला है, उसको लेके किसको कितनी उम्मीद है और सरकार से क्या उम्मीद टैक्स पेयर्स कर सकते हैं।